हो आगे जे ए टी टी मारों सारे सीटी गब रूर ने सोने पिच्छे तीना स्वीटी प्रीजी जे ए टी टी तिसे मारों सीटी सर्दे वाले सर्दे रेगे असी दुनिया जीती नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है राजिनल और मैं आज आपको सिलाई मसीन सही करना सिका हूँ दोस्तो मेरे पास ये खराब दो कुश्या की चलाई मसीने हैं आप देख सकते हैं ये दोनों ही मसीने खराब है आज हम इनको सही करें दोस्तो देखते रहिए आखर तक हमारा वीडियो और प्रीज इस वीडियो को शेयर करें सब्सक्राइब करें लाइक करें चोड़ दोस्तो हम मसीनों को सही करते हैं दोस्तो सही करने के लिए इस मसीन को पहले हम करीब से देख लेते हैं और आप देख लो इसका मोडल कैसा है इसको पीछे से भी देख लेते हैं तो इस तरीके का इसका यह मोडल है तो दोस्तों हमको सबसे पहले जो यह इसका गूमने वाला इस है इसको अलका सब पकड़के गुमाते की कोशिस करेंगे तो अब देखोगे यह जाम है यह बहुत कॉमन प्रोबलम है वह यह जब जादा सेलर नहीं कर लेते हैं इसको पकेज़ा यह उती ही होती है यह बहुत टाइट है हलाकि यह यहां से आप चल रहा है और यह बहूदा it है तो चलव दोस्तों, हम इसको सभी करते हैं और इसके लिए आपको बताते हैं कि इसको खूनली कैसा है इसमें दोस्तों ये बहुती लेटस्ट मोडल है और इसको यानि जितना हूँ से यूज baru फ्रेंडली बनाया है इक इसको खूनला भी आसान Давайте और बंद करना दी मॉस्टली दोस्तों इसको यहां अंदर से खुलने की जुर्ट नहीं पड़ेगी आपको क्योंकि एकदम सेफ इसका खराब होने का चांसे बहुत माइनर है अगर प्रोब्लम होती है तो यही यह कैसा हिस्सा है जिसमें ज्यादा दर मतलब 80% 25% प्रोब्लम फ्रोब्लम आती है मैं आपको खूलके बताता हूं ठीक है तो हमको सबसे पहले जो आपको यह एक इसकुरू नजरा रहा है इसको खूलना है ठीक है तो दोस्तों देखिए ये इस प्रूम मैंने इसका खोल लिया है अब हम इस टब को तोड़ी आराम से बाहर निकालने के कोशिश करेंगी इसके लिए मसीन को सीधा रखना है दोस्तों की इससे में ये तोड़ा पसा हुआ है तो हम इस जब टेट कर लगा है तो अब अब हम इसको आराम से इससे को देखाए तो दोस्तों गोर करके देखो आपको ये जो इससा काम कर रहा है सही एक दो परिटाइड फिर रहा है तो दोस्तों इसके लिए देखिए आप जो मसीन का दागे वाला इससा है जहां से दागा आता है वो इससा हम देखिए ये ये दोस्तों आपको दिखाए दे रहा है ये वाला इससा है इसमें आप गोर करके देखोगे तो इसके दर बहुत सारी दाड़े लपते हैं मेरे देखो ओके आप पास में से देख सकते हो साइद मेरा केमरा इतना जूम नहीं कर सकते हैं इसको ओके दोस्तों साइद आप उस दिखाई दे एक सेकिंद देखो ओके दोस्तों आप देख सकते हो उसको जूम करके बड़ी नजदीक से कि इससे में दागे लपते हैं अब हमको क्या करना है एक नई ब्लेड लेनी है और उस ब्लेड की मदद से इन दागों को यहां से अठाना है ताकि यह जो यहां पर जो इसको जाम हो रहा है वो सई कर सके हैं ठीक है दोस्तो अब हम इस नई ब्लेड की मदद से यह जो यहां पर यह जो आपको दागे नजर आ रहे हैं इसको आराम से अठाना है काटना है जो जादा फसे हैं को काट देना है और जो उलजे हैं उनको आप दालिच करें आराम से करें क्योंकि यह दो ब्लेड है इसे आप कट भी सकता है तो प्लीज आप इस चीज के डियान रखें कि आराम से इस चीज को साफ करना आपको आप चाहें तो इसके अंदर किसी और भी हो जार की मदद ले सकते हैं जैसे परकार सुई ताकि बारिकों बारिक जगे हैं और इस जगे पर यह चीज अपने को साफ करना है ठीक है दोस्तों यह देखो इस दागे को हमको यहां से अठाना है ठीक है खीच के आराम से निकाल सकते हो थोड़ी मशीन को आगे पीचे करके भी गुमा के ते पुर्टे से हिलारों में यह लरी है और साफ कर लिए ठीक है दोस्तों आप देख सकते हो यह सामने एकदम साफ कर लिया है और यह से एकदम साफ हो गया है अब हमको दोस्तों इस मसीन में हलका ओएल डालना है ओके दोस्तों अब हमको इसके और डालना है तो और डालने के लिए हमको सबसे पहले इसके जो मूव करने वाले पार्टों को गोर करके देखना है देखो यह कहां कहां से इसके पार्ट मूव हो रहा है और किसी जगे हमको ओएल डालना है ठीक है तो दोस्तों डालने का सही तरीक है कि हमको एक तो एक प्समें विल्कुल भी ज्यादा एल नहीं जालना नहीं इस पेसखस पे लेकर एक भून डाली है है आपर किए इस से ज़्यादा नहीं एक प्रहुट अब हमने निचले इससे कि बढ़ा दिया कि धो स्कुट भू इसके लिए बहुत गहता करेती है जब इसके ओईलिंग कर दी है जो इसके मुववेंट करने वाद है इससे सभी में लगबग इससे ये मसल काफी स्मूथ चलने लगेगी दोस्तो ओईल का मतलब है बहुत माइनर साथ तो क्योंकर हम जादा ओईल डाल देते हैं तो ये मसीन गंदी हो जाएगी और अपड़ा ओईल काम भी नहीं आएगा ठीक है दोस्तो तब हमने ये स्पोईलिंग कर दी है लाइस के अलिकी सिस को फिरा के देखेंगे हम अब ये चल रही है ठीके दोस्तों अब हम इसको लाइट से कनेक्ट करके चला के देखते हैं कि दोस्तों मैंने इसको अब बिजली से कनेक्ट कर लिए अब हम इसको हलकी हलकी स्टार्ट करके देखेंगे क्या रेस्पोंस आता है कि दोस्तों मैंने इसको काफी दीरेश चला रहा है इसको अब किसी चलने दो कि देख करते हैं इसको तो ठीक है दोस्तों ये हमारी मसीन सही हो गई है अब इसको हम इसका के कि दोस्तों अब हमारी स्लाइ मसीन स्लाइ के लिए तैयार हो गई है और हम इसके लिए अब इसके अंदर डागा डालें ठीक है दोस्तों तो मैं अब आपको डागा डालने का सहीत तरीका बताता हूं देखिए यहां पर यह गट्टी डालनी है ठीक है दोस्तों फिर इसको न्यास से यह से जो यह पहला क्रोश है इससे हमको नीचे लेके जाना है ठीक है दोस्तों हमने इसको नीचे तक लिया वापिस इसको रिटन उपर लाना है ठीक है दोस्तों फिर यह जो उपर का यह हिस्सा है परिनमा को बताते तो हूं यह लो इस हिस्से में बच्छ दागे को पिरोना है इस तरीक है ठीक है दोस्तों और इसको वापिस नीचे लेका आना जो दागा नीचे आ गया है अब किस दागे को हमको किस सुई कंदर पिरोना है ठीक है दोस्तों दोस्तों यह दागा मैंने इस सुई के अंदर पिरो लिया है आप जान से देख सकते हैं अब हम इस स्टेंब को पुंचा करके इसको इस बीच में से यह दोनों दागों को देख दोस्तों यह दागा नीचे से एक उपर से दो दागे है गया से बेक पर रख देने ठीक है अब इसकंदर हमें एक कपड़ा रखेंगे कि कर दोस्तों यह सपेट कपड़ा में ने डाल लिया है और काला डागा है ताकि मैं आपको इस केमरें इसकी से लाए को साफ दिका सकूंँ दोस्तों अभी देख वारी सुई उपर है इसको स्टार्ट करने सब्सक्राइब दोस्तों एक बार इस सुई को इस तरी जैसे दोस्तों कि अब इसने बागा पकड़ लिया है ठीक है दोस्तों अब इसको देरे-देरे स्टार्ट करें कि देखिये तो दोस्तों देखिए यह इसकी से लाए ठीक है इसको पिच्छे से भी देख लिए लेते हैं दागा साही देरी है ना कि अब कि तम इसको एक बार कि दोस्तों एक बार हम इसका देखो जिग जेग पैटर्ण का ट्राइल ले लेते हैं ठीक है दोस्तों इसको चला के देखते हैं हुआ है ठीक है दोस्तों आप देख सकते हैं इसका ही जिग जेग पैटर्ण इसका है इसका है जिग जेग पैटर्ण दिया है तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस मशीन को हमने ठीक कर लिए है और मैं आशा करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा आपके लिए काफी उप्योगी होगा ये वीडियो ये और मैं आपसे प्लीज रिक्वेस्ट करता हूं कि आप प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अगर आपको मशीन के बारे में कोई और समस्या हो तो मेरे को कमेंट्स करें ताकि मैं उस समस्या को तो आपको बता सूँ ठीक है दोस्तों और हाँ प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जुरूर पर थेंक्यू दोस्तों होगे जे ई टीकि, मनोसा ए सिटी प्रूर ने सोने पिचितिना स्थी पृूरूरू जे ए टीकि, विस्से मनोसीती स Nepomber नवोल जर्धर रेगे, ती तुनिया जिए